नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने Channel Know Your Stock में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं रतन इंडिया पावर के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स इस कंपनी का रिजल्ट भी आ गया है और रिजल्ट का क्या परिणाम होने वाला है इसकी चर्चा भी हम इसमें करेंगे और जानेंगे कि ये कंपनी अंदर से कितना स्ट्रांग है, इसमें हम लोगों को बाय करना चाहिए या फिर हम लोगों को इससे एग्जिट कर देना चाहिए या फिर इस स्टॉक में होल्ड करना चाहिए। फ्रेंड्स, तो चलिए इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बहुत ही मेजर पार्ट को ही पिक करेंगे जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और आप आसानी से गेस कर पाइएगा कि इस स्टॉक में आपका Investment कहां तक सही है या फिर कहां तक गलत है। फ्रेंड्स, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले पिक करते हैं इस कंपनी के मार्केट कैप की। फ्रेंड्स, रतन इंडिया का जो मार्केट कैप है वो 3088 करोड़ का, इसका जो अभी करंट प्राइस है वो पाँच रुपया पचहत्तर पैसे का। वहीं फ्रेंड्स, इस कंपनी का जो अभी फेस वैल्यू है वो दस का है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस कंपनी के बैलेंस शीट को देख लें कि ये कंपनी अंदर से कितनी स्ट्रांग है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हम तीन क्वार्टर को पिक किए हैं। पहला दिसंबर 2020, दूसरा सितंबर 2021 और तीसरा दिसंबर 2021। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम सबसे पहले पिक करते हैं सेल्स को। ये कंपनी दिसंबर 2020 में जो अपना सेल पोस्ट करती है वो 304 करोड़ का, वहीं सितंबर 2021 में ये कंपनी अपना सेल पोस्ट करती है वो सात सौ सत्तावन करोड़ का। वहीं दिसंबर 2021 में ये कंपनी अपना सेल पोस्ट करती है वो 805 करोड़ का। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स कि ये कंपनी सेल के मामले में तो डेफिनेटली क्वार्टरली वाइज भी इंप्रूवमेंट दिखा रहा है और ईयरली वाइज भी ये कंपनी अपना इंप्रूवमेंट दिखा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट की और पिक कर लेते हैं कंपनी के कोर बिजनेस को, क्योंकि फ्रेंड्स किसी भी स्टॉक का कोर बिजनेस के बारे में जानकारी अवश्य लेनी चाहिए, क्योंकि कोर बिजनेस ही वो पॉइंट होता है जिसके दम पे कंपनी आगे की तरफ इंप्रूव करती है, ताकि आप आसानी से गेस कर सकते हैं कि कंपनी का जो बिजनेस है वो कितना इंप्रूव किया है, उससे कंपनी को प्रॉफिट जनरेट हो रही है या फिर नहीं हो रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम कोर बिजनेस के बारे में चर्चा करते हैं और जान लेते हैं कि दिसंबर क्वार्टर में ये कंपनी अपना जो कोर बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट को पोस्ट किया है वो कितना किया है। फ्रेंड्स, ये कंपनी दिसंबर 2020 में अपने होने वाले कोर बिजनेस से प्रॉफिट को जो पोस्ट किया है वो 170 करोड़ का। वहीं सितंबर 2021 में इस कंपनी का कोर बिजनेस का प्रॉफिट था वो एक सौ सत्तावन करोड़ का। वहीं दिसंबर 2021 में ये कंपनी अपने कोर बिजनेस से जो प्रॉफिट जनरेट की है वो 248 करोड़ का। तो फ्रेंड्स, यहाँ अगर देखेंगे तो कंपनी का कोर बिजनेस अभी पूरी तरह से स्ट्रांग देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो भी स्ट्रांग है और अगर ईयरली वाइज भी आप कंपैरिजन करेंगे तो आपको यही लगेगा कि इस कंपनी का कोर बिजनेस अभी भी स्ट्रांग है, क्योंकि यहाँ भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम बात करते हैं अगली पॉइंट की और पिक कर लेते हैं इस कंपनी की अदर इनकम की। फ्रेंड्स, ये कंपनी दिसंबर 2021 में जो अपना अदर इनकम जो पोस्ट किया है वो बावन करोड़ का किया है। वहीं फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे इस कंपनी के ऊपर जो डेप्ट है और उस पर लगने वाले इंटरेस्ट इसने पे किया है वो कितना किया है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये कंपनी अपने ऊपर जो डेप्ट है और उस पर लगने वाले इंटरेस्ट जो ये पे, ये पे किया है वो दिसंबर 2020 में पाँच बहत्तर करोड़ का। वहीं सितंबर 2021 में इंटरेस्ट पे करती है पाँच सौ नवासी करोड़ का। वहीं दिसंबर 2021 में ये कंपनी इंटरेस्ट पे करती है पाँच सौ बेरासी करोड़ का। तो यहाँ देख सकते हैं कि कंपनी के ऊपर इसी से आपको अंदाजा हो सकता है कि कितना बड़ा कर्ज होगा इस कंपनी के ऊपर, जो ये कंपनी जितना प्रॉफिट जनरेट करती है, it mean जितना इसका कोर बिजनेस से प्रॉफिट जनरेट होता है,
उससे कहीं ज़्यादा ये कंपनी अपना सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट पे करती है फ्रेंड्स।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इस कंपनी के मेजर पॉइंट्स की, और वो पॉइंट्स है फ्रेंड्स नेट प्रॉफिट। फ्रेंड्स, इस कंपनी को दिसंबर 2020 में जो नेट प्रॉफिट
हुआ था वो माइनस उनहत्तर करोड़ का।
वहीं सितंबर 2021 में ये कंपनी अपना नेट प्रॉफिट पोस्ट करता है वो माइनस चार सौ साठ करोड़ का। वहीं ये कंपनी दिसंबर 2021 में जो अपना नेट प्रॉफिट पोस्ट किया है वो माइनस तीन सौ सतासी करोड़ का। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हैं ये कंपनी अभी भी लॉस में है। अगर आप क्वार्टरली वाइज इनका कंपैरिजन करेंगे तो आपको इसमें थोड़ा सा इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ईयरली वाइज इसका कंपैरिजन करेंगे तो कंपनी अभी भारी लॉस में आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपको लगता होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ये कंपनी तो कोर बिजनेस से प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है, अदर बिजनेस से भी प्रॉफिट जनरेट कर रही है, लेकिन ऐसा क्या है कि इतना अच्छा परफॉर्मेंस करने के बाद भी ये कंपनी लगातार लॉस में क्यों जा रही है। तो फ्रेंड्स, इसका सबसे बड़ा रीजन है इस कंपनी के ऊपर जो डेप्ट है, जो इस कंपनी को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है, क्योंकि ये कंपनी अपना सिर्फ और सिर्फ डेप्ट पर लगने वाले इंटरेस्ट को पे किया है वो पाँच सौ बेरासी करोड़ का। यही वजह है कि ये कंपनी कितना भी अच्छा परफॉर्मेंस कर ले, ये कंपनी को लगातार लॉस ही हो रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं प्रमोटर होल्डिंग की। फ्रेंड्स, इस कंपनी में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग थी दिसंबर 2020 में वो उनचालीस दशमलव तैंतीस परसेंट, वहीं सितंबर 2021 में इस कंपनी में प्रमोटर की जो होल्डिंग थी वो चौवालीस दशमलव उन्नीस परसेंट, वहीं थर्ड क्वार्टर में it means दिसंबर 2021 में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग इसमें बची है वो चौवालीस दशमलव उन्नीस परसेंट का। तो यहाँ देख सकते हैं कि इन्होंने अपने जो स्टेक है उसे थोड़ा सा इंक्रीज अवश्य किया है, लेकिन फ्रेंड्स हम यही मानेंगे कि इस इंक्रीजमेंट का कोई भी ज़्यादा असर इस पे नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि यह कंपनी का जो अभी प्लेस शेयर है वो अट्ठासी दशमलव सात परसेंट शेयर इस कंपनी के गिरवी पड़े हुए हैं। वहीं अगर आप रिजर्व की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो इस कंपनी के पास जो रिजर्व अभी पड़ा हुआ है वो माइनस सात हजार दो सौ चौरासी करोड़ का इस कंपनी के पास रिजर्व है फ्रेंड्स। तो आप मान सकते हैं कि यह भी एक तरह का इस कंपनी के ऊपर बर्डन ही है फ्रेंड्स। वहीं अगर डेप्ट की बात करेंगे तो इस कंपनी के ऊपर जो डेप्ट है वो बारह हजार एक सौ सतासी करोड़ का इस कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा डेप्ट है, जो इस कंपनी को ये आगे चल के बहुत बड़ा डैमेज भी कर सकता है और यही डेप्ट इस कंपनी को आगे की तरफ मूव नहीं करने देता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने देखा कि इस कंपनी के कौन से स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स थे और कौन से वीक पॉइंट्स हैं। इसकी सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये है कि कंपनी सेल इंक्रीज कर रही है, कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो भी आगे की तरफ मूव कर रही है। लेकिन इसका और इस कंपनी के वीक पॉइंट्स की अगर बात करेंगे फ्रेंड्स, तो इस कंपनी के जो वीक पॉइंट्स हैं वो इस कंपनी के जितने भी प्रमोटर्स की होल्डिंग है उसमें से सत्तासी परसेंट से ज़्यादा शेयर इनका गिरवी पड़ा हुआ है। और इसके अलावा फ्रेंड्स इस कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो बेतहाशा कर्ज है, जो कि बहुत बड़ा कर्ज इस कंपनी के लिए है फ्रेंड्स, जो इस कंपनी को आने वाले फ्यूचर में कभी भी उठने नहीं देगा फ्रेंड्स। अगर ये कंपनी इन दोनों पॉइंट्स को सॉर्ट आउट करती है तो डेफिनेटली ये कंपनी एक मल्टीबैगर साबित आपके सामने होकर दिखाएगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अभी तक जो मैंने डिस्कशन किया इसको सिर्फ और सिर्फ आप अपने नॉलेज को गेन करने के लिए ही यूज करें फ्रेंड्स। तो जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी की बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे, ताकि इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले और आप फ्यूचर में होने वाले लॉस से बच जाएं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, आपका दिन शुभ हो।